Hello dosto, कैसे हो सभी? मैं हूं इरफान और आज मैं आप लोगों को इस video में पैंट का measurment लेना बता रहा हूं। पैंट का measurment कैसे लिया जाता है स्टेप बाय स्टेप इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा। बट उससे पहले अगर video को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर दीजिएगा। तो आइए मैं आप लोगों को पैंट का measurment लेना बताता हूँ। सबसे पहले हम लेंथ, लंबाई का measurment लेंगे। लंबाई का measurment लेने के लिए ऐसे, ये यहाँ मेजरमेंट टेप को ऐसे पकड़ना है और नॉर्मल जो लंबाई लेना है यहाँ आप यहाँ नीचे जहाँ एंड हो रहा है यहाँ नीचे तो देखिए यह है थर्टी सिक्स एंड हाफ, साढ़े छत्तीस इंच। तो ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ऐसे, और ये पूरा ऐसे नीचे तक थर्टी सिक्स एंड हाफ, साढ़े छत्तीस इंच, ये जो है ये नॉर्मल लंबाई है। अब अगर किसी को एंकल लेंथ चाहिए तो उस हिसाब से लंबाई को शॉर्ट करना है। अगर ये पैंट का लंबाई करेक्ट है तो अगर हमको इसी का measurment लेना है तो कैसे लेना है, देखिए इसको ऐसे पकड़ना है, यहाँ आप इसको ऐसे पकड़ लीजिए, फिर उसके बाद इसको ऐसे, और फिर यहाँ नीचे तक आप ले लीजिए ऐसे। अब ये है थर्टी सेवन एंड हाफ, साढ़े सैंतीस इंच, लेकिन इसका लंबाई ज़्यादा है, इसमें देखिए बहुत सारा फॉल आ रहा है। तो आप ऐसे भी लंबाई ले सकते हैं अगर कस्टमर का पैंट बिल्कुल सही है। अगर कस्टमर बोलता है कि हमको पूरा जो जो मैंने पहना हुआ है वही लंबाई चाहिए तो आपको पैंट का ऐसा ही measurement ले लेना है। और अगर अपने हिसाब से लेना है तो ऊपर से ऐसे पकड़ना है और यहाँ आप ऐसे नीचे तक ले लीजिए। ये आ रहा है थर्टी सिक्स एंड हाफ, साढ़े छत्तीस इंच। अब इस तरफ टर्न हो जाओ। अब हम वेस्ट का measurement लेंगे, कमर का। कमर का measurement ऐसे बेल्ट के ऊपर लेना है, ये जो बेल्ट है इसी बेल्ट के ऊपर ऐसे। यह है थर्टी टू एंड हाफ, साढ़े बत्तीस इंच। इसको बहुत ज़्यादा मैंने टाइट भी नहीं किया, ज़्यादा टाइट करेंगे तो इंची टेप जो है टूट जाएगा। तो ऐसे लूज भी नहीं रखना है, टाइट में ही लेना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना है, ये पूरा फिक्स लेना है। तो साढ़े बत्तीस inch, thirty two and half inch. और अब हम यहाँ हिप का measurement लेंगे। हिप का measurement ऐसे, और यहाँ पर इंची टेप को रखना है। ये देखिए हिप है इसका थर्टी सेवन इंच, सैंतीस इंच। measurement में लूजिंग आपको नहीं ऐड करना है, लूजिंग नहीं छोड़ना है, ना ज़्यादा टाइट रखना है और ना ज़्यादा लूज रखना है। लूजिंग जो है वो कटिंग में आएगा, जब हम इसको कट करेंगे उसमें लूजिंग ऐड होगा। तो हिप है थर्टी सेवन, सैंतीस इंच। और अब हम यहाँ थाई का measurement लेंगे। थाई का measurement इसको ऐसे कितना लूज चाहिए उसके हिसाब से रखेंगे। अब ये जो हम लूज छोड़ रहे हैं, आपको कैसे मालूम चलेगा, कैसे समझ में आएगा कि ये कितना लूज रखना है? तो ये जो आपको लूज रखना है ये फिटिंग के हिसाब से रखना है। फिटिंग के हिसाब से कैसे रखना है, पहले आपको ये फिक्स मेजरमेंट लेना है ऐसे, है ना। यह है ट्वेंटी वन एंड हाफ, साढ़े इक्कीस इंच, ये बिल्कुल फिक्स है, साढ़े इक्कीस इंच। अगर आप टाइट फिटिंग का मेजरमेंट ले रहे हो, कस्टमर को स्लिम फिट चाहिए, तो इसमें आपको डेढ़ इंच ऐड करना है, वन एंड हाफ इंच। जैसे कि ये साढ़े इक्कीस है तो साढ़े इक्कीस, बाईस और एक तेईस इंच, ये साढ़े इक्कीस है। टाइट फिटिंग के लिए इसमें हम डेढ़ इंच ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा तेईस इंच। तो ये टाइट फिटिंग का मेजरमेंट है। अगर किसी को लूज फिटिंग चाहिए तो आप इसको आधा इंच बढ़ा लीजिए और साढ़े तेईस कर लीजिए, या फिर आप चौबीस इंच भी कर सकते हो लूज के लिए। तो ये तरीका है मेजरमेंट लेने का। पहले आप इसको ऐसे साढ़े इक्कीस, इसमें हमने डेढ़ इंच प्लस किया तो ये तेईस इंच, ये हो गया थाई का मेजरमेंट ट्वेंटी थ्री इंच। अब यहाँ हम नी का, घुटना का मेजरमेंट लेंगे। सेम इसको ऐसे भी, इसको ऐसे, ये साढ़े पंद्रह इंच है, इसमें भी हम डेढ़ इंच ऐड कर लेंगे, साढ़े पंद्रह और डेढ़ इंच ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा सत्रह इंच, सेवनटीन इंच। अगर ज़्यादा लूज चाहिए तो आप इसको दो इंच प्लस कर सकते हो, ढाई इंच प्लस कर सकते हो। टाइट फिटिंग के लिए साढ़े पंद्रह है, डेढ़ इंच इसमें आप प्लस कर लो, सत्रह इंच। एक इंच भी प्लस कर सकते हो टाइट में, टाइट में एक से डेढ़ इंच आप प्लस कर लेना। फिर से बता रहा हूँ, ये फिफ्टीन एंड हाफ है, साढ़े पंद्रह, हमने इसमें डेढ़ इंच प्लस किया तो ये सत्रह इंच, सेवनटीन इंच नी। और अब हम यहाँ बॉटम का मेजरमेंट लेंगे। बॉटम का मेजरमेंट अभी जो है बॉटम ज़्यादा बड़ा नहीं चल रहा है, छोटा ही चल रहा है, तो बॉटम इसमें रखेंगे थर्टीन इंच, तेरह इंच, या फिर आप जो पैंट पहने हुआ है इसका भी बॉटम आप मेजरमेंट कर सकते हो ऐसे। ये भी थर्टीन इंच है, तेरह इंच। फिटिंग के हिसाब से बॉटम जो है वो छोटा और बड़ा आप कर सकते हो। तो इसका जो हम बॉटम रख रहे हैं वो रख रहे हैं थर्टीन इंच, तेरह इंच। और अब हम यहाँ इंसीम का मेजरमेंट लेंगे, आसन का मेजरमेंट। आसन का मेजरमेंट जो है ये मैं आपको फिंगर का तरीका बता रहा हूँ, थोड़ा सा पैर हाँ। यहाँ से बिल्कुल ऐसे आप स्ट्रेट रखो। देखो ये जैसे है नाइन इंच, नौ इंच, यहाँ आप पूरा ऊपर से ऐसे रखो और यहाँ फिंगर को ऐसे स्ट्रेट रखो नीचे से ऐसे, और बिल्कुल इसके स्ट्रेट ऐसे ले लेना है। तो यह है नाइन इंच, नौ इंच। या फिर आप फुल मेजरमेंट ले सकते हो। फुल मेजरमेंट कैसे लेना है, इसे इसको पकड़ो।
आप इसको ऐसे भी मेजरमेंट ले सकते हो। तो एक तरीका, ये दो तरीका मैंने आपको बता दिया, टर्न हो जाओ। या फिर एक तरीका है कि मेजरमेंट टेप को यहाँ ऐसे ऐसे रख दो और यहाँ पूरा जहाँ तक हमने इधर लंबाई का मेजरमेंट लिया है वहाँ तक आप इसको ऐसे मेजरमेंट कर लो। तो ऐसे आप आसन का मेजरमेंट ले सकते हो। तो तीन तरीका मैंने आपको बताया है इंसीम का मेजरमेंट लेने का। मैं जो फॉलो करता हूँ ज़्यादातर मैं यही फॉलो करता हूँ, मैं इसी तरह मेजरमेंट लेता हूँ। ये यहाँ फिंगर ऐसे रखते हैं और बिल्कुल इसका स्ट्रेट, ये नाइन इंच नौ इंच। तो पैंट का मेजरमेंट कैसे लिया जाता है इस video में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया है, एक एक पॉइंट के साथ बताया है। दोस्तों मेरा दो यूट्यूब चैनल और है, एक का नाम है इरफान इंडिया वाला और दूसरा यूट्यूब चैनल का नाम है सुहाना फैशन स्टूडियो। दोनों यूट्यूब चैनल का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे दोनों यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इरफान इंडिया वाला और सुहाना फैशन स्टूडियो, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। I hope कि video आप लोगों को जरूर पसंद आया होगा। video पसंद आया तो video को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर दीजिएगा।